सो हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Algal Bloom के बारे में। So we will be talking about the algal bloom. So algal bloom क्या होता है, सबसे पहले तो मैं आपको वो दिखा देती हूँ। सो, जब पानी के ऊपर ग्रीन कलर के ऐसा लेयर सा बन जाता है, इसको हम Algal Bloom बोलते हैं। सो, अब Algal Bloom होता क्यों है? सबसे पहले न्यूट्रिएंट लोडअप, यानी कि एक्सेसिव न्यूट्रिएंट्स जो है वो पानी के अंदर आते हैं। अब ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं ये एग्रीकल्चरल रन ऑफ से आ सकते हैं, एग्रीकल्चरल रन ऑफ से आ सकते हैं, या फिर किसी इंडस्ट्री ने, इंडस्ट्री ने क्या किया हो, अपना जो वेस्ट हो वो यहाँ पर पानी के अंदर डंप कर दिया हो, उससे आ सकते हैं। And there are several reasons जिसकी वजह से ये आ सकते हैं कि जैसे फर्टिलाइज़र्स होते हैं, फर्टिलाइज़र्स के अंदर नाइट्रेट्स और फॉस्फेट्स होते हैं, तो ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं जब ये वाटर बॉडी के अंदर डिस्पोज ऑफ होते हैं, आते हैं, तो उससे क्या होता है, जो न्यूट्रिएंट लेवल है उस वाटर बॉडी का वो बढ़ जाता है। न्यूट्रिएंट लेवल बढ़ने से क्या होगा कि जो वहाँ पर एक्वेटिक प्लांट्स हैं उनकी ग्रोथ जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगी। जो एक्वेटिक प्लांट्स हैं उनकी जो ग्रोथ है वो बढ़ जाएगी, जो एल्गे है उसकी जो ग्रोथ है वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज़ हो जाएगी। तो जब एल्गे को एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं तो उसकी जो ग्रोथ है वो बढ़ जाती है, एंड जिसकी वजह से क्या होगा, आपको एल्गे ब्लूम देखने को मिलेगा। ये जो एल्गे की लेयर आप देख रहे हैं, this is the algae bloom, ठीक है। तो अब वो क्या बना लेगी, एक परत सी बना लेगी उस पानी के ऊपर, इतना ज़्यादा ओवरग्रो हो जाएगी क्योंकि उसको बढ़िया फूड मिल रहा है, एक्सेस में आपने उसको फूड दे दिया तो वो ग्रो करती जाएगी करती जाएगी एंड पूरे वाटर के सरफेस के ऊपर ऐसा फैल जाएगी, जिससे कि आपको वो ग्रीनिश लेयर दिख रही थी। तो उससे होता क्या है कि पानी के अंदर क्या इफ़ेक्ट पड़ता है कि उस वाटर बॉडी के अंदर जो ऑक्सीजन का लेवल है वो कम हो जाएगा। अब ऐसा क्यों होगा? देखो, जब ये एल्गे की लेयर यहाँ पर एक परत सी बन गई, इससे क्या होगा कि सनलाइट जो है वो पानी के अंदर पेनिट्रेट नहीं कर पाएगी, पानी के अंदर जा नहीं पाएगी, वो बैरियर का काम करेगी जो एल्गे है। अब पानी के अंदर ये जा नहीं पाएगी तो पानी के अंदर जो पौधे हैं, जो ये हमें देख रहे हैं फाइटोप्लैंक्टन्स हैं, वो क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे, क्योंकि उन्हें लाइट नहीं मिल रही है तो वो क्या हो जाएंगे, डाई हो जाएंगे, ठीक है। ये देखिए वो डाई हो गए। अब जब ये पौधे जो हैं वो मर जाएंगे तो मरने के बाद जो डिकम्पोजर्स हैं, जो बैक्टीरिया है, जो फंगी है, वो इसको डिकम्पोज करेंगे। एंड जब वो डिकम्पोज करते हैं ना तो वो डिजॉल्व ऑक्सीजन का यूज़ करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, कंज्यूम करते हैं।
तो डिकम्पोजिशन के दौरान ऑक्सीजन यूज़ होगी, जिसकी वजह से क्या होगा कि जो ऑक्सीजन लेवल है पानी के अंदर वो कम हो जाएगा। अब कम हो गया तो वहाँ पे जो फिशेज़ हैं, जो मरीन ऑर्गेनिज्म है, उनको सफोकेशन होगी क्योंकि उन्हें सांस तो आ नहीं रही है, जो डिज़ोल्व ऑक्सीजन है वो तो ख़त्म होती जा रही है, तो वो सफोकेट होके वो भी क्या हो जाएँगे, मरने शुरू हो जाएँगे। अब ये फिशेज़ जो हैं जब वो मरनी शुरू हो जाएँगी तो ये भी क्या होगी, डाई होगी, इनको फिर डिकम्पोजर्स जो हैं वो डिकम्पोज करेंगे तो और ऑक्सीजन का जो लेवल है वो कम हो जाएगा, राइट। सो ऑक्सीजन लेवल एक ऐसे पॉइंट पे आ जाएगा जहाँ पे कि कोई लाइफ पॉसिबल नहीं है, सारी फिशेस जो भी ऑर्गेनिज्म है सब मर जाएँगे, पूरा जो इकोसिस्टम है उसकी डेथ हो जाएगी। तो ये Algal Bloom जो है इतनी डेंजरस है। सो एल्गी ब्लूम क्या है, it is the rapid increase of the algae population due to the nutrients, excessive nutrients. अगर हम बात करें एल्गे ब्लूम जो है किस तरीके से environment को अफेक्ट कर रही है, तो वो फूड चेन जो है मरीन लाइफ की उसको डिस्टर्ब कर रही है। तो सारे जो फाइटोप्लैंक्टन्स हैं, जो मरीन प्लांट्स हैं, वो सनलाइट के ऊपर डिपेंडेंट है और जो एल्गे ब्लूम होता है वो सनलाइट को रोक देता है, जिसकी वजह से सनलाइट जो है वो अंदर आ नहीं पाती। तो फाइटोप्लैंक्टन्स मर जाते हैं, फाइटोप्लैंक्टन्स मर गए तो फिर जू प्लैंक्टन्स मर जाएँगे जो कि फाइटोप्लैंक्टन्स के ऊपर डिपेंडेंट है। जू प्लैंक्टन्स मर गए तो स्मॉल फिशेस मर जाएँगी जो जू प्लैंक्टन्स को खाती थी। तो स्मॉल फिशेस मर गई तो लार्ज फिशेस मर जाएँगी क्योंकि वो उनका खाना मर गया, उनकी स्मॉल फिशेस मर गई। तो इस तरीके से जो पूरी फूड चेन है वो डिस्टर्ब हो जाती है। एल्गे ब्लूम की वजह से डिसॉल्व ऑक्सीजन जो है वो कम हो जाएगी। कैसे होगी वो मैंने आपको बता दिया है, क्योंकि जब सनलाइट नहीं आ पाएगी तो प्लांट्स जो है वो मरने शुरू हो जाएँगे। प्लांट्स मरेंगे तो जो डिकम्पोजर्स हैं वो उनको डिकम्पोज करेंगे एंड जिसके लिए वो ऑक्सीजन को यूटिलाइज़ करेंगे। जब प्लांट्स मर गए, ऑक्सीजन कम हो रही है, होती जा रही है, तो जो एनिमल्स हैं वो भी मरने शुरू हो जाएँगे, मरीन एनिमल्स, फिशेस वगैरह, तो और ज़्यादा ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाएगा। सो डिज़ोल्व ऑक्सीजन जो कंटेंट है वो कम होता जा रहा है। एट the end इतना कम हो जाएगा कि पूरी जो लाइफ है उस सिस्टम के अंदर, इकोसिस्टम के अंदर वो ख़त्म हो जाएगी। Affecting the coastal economy, bioaccumulation of toxins released by the algal blooms can lead to health risk for birds and human consuming them. क्योंकि जो एल्गे होती है ना वो कुछ टॉक्सिन्स रिलीज करते हैं, जैसे सियानोटॉक्सिन, हेपेटोटॉक्सिन, न्यूरोटॉक्सिन्स। सो ये जो है काफ़ी ज़्यादा डेंजरस हो सकते हैं for health. Affecting the water supply to the cities. Depleted level of oxygen in water, depleted level of oxygen in water and dead algae could accelerate microbial growth in the water, choke the water supply. तो वाटर अगर आप इसको फ़िल्टर भी करोगे ना, अगर इस पानी को फ़िल्टर भी करोगे तो ये जो एल्गी होती है ना वो जो आपके फ़िल्टर है उनको ब्लॉक कर देगी, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के फ़िल्टर्स को ब्लॉक कर देगी, तो आप इसको फ़िल्टर भी नहीं कर पाओगे आसानी से। और इस एल्गे ब्लूम की वजह से इत-, गल-, कलर जो है पानी का वो तो चेंज होता ही है, इतनी गंदी ओडर भी आती है, उसमें से बहुत गंदी स्मेल भी आती है।
एंड जब Algal Bloom हो गया तो इससे क्या होगा, जो कोरल रीफ्स है वो भी क्या हो जाएँगी, ख़त्म होती जाएँगी, जो सुंदरता है वहाँ की वो ख़त्म हो जाएगी, जो टूरिज़्म जो है वो भी क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, कोई लोग वहाँ पे उसको देखने नहीं आएँगे, ठीक है। तो कंट्री का नुकसान है। न्यूज़ जो है हमारे पास टॉक्सिसिटी जो है, टॉक्सिसिटी जो है पानी की वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि एल्गे जो है वो न्यूरोटॉक्सिन्स रिलीज़ करता है। जब एल्गे की डेथ होती है ना तो न्यूरोटॉक्सिन्स रिलीज़ होते हैं जो कि ऑर्गेनिजम्स को किल कर सकते हैं। एंड Algal Bloom की वजह से बायोडाइवर्सिटी जो है, बायोडाइवर्सिटी जो है वो भी क्या हो रही है, डिक्रीज़ हो रही है। और जिस पानी में Algal Bloom होता है ना उसका ट्रीटमेंट कर पाना भी मुश्किल हो जाता है। So that's all for today. If you like the video, do share it with your friends and subscribe to the channel for more updates. Thank you and have a great day.